हेलो लर्नर्स, आप सभी का स्वागत है हमारी सीरीज sanvidhan ki baat में। हम पहुंच चुके हैं आर्टिकल 5 तक और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आर्टिकल 6। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सबको एक बार बताना चाहूंगा कि वो सारे लोग जो किसी ना किसी वनडे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सभी जानते ही हैं कि भारत का संविधान, indian polity आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। इससे जुड़े हुए बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, या फिर वो सारे लोग जिनको अपने देश के संविधान को जानने में इंटरेस्ट है, आपके लिए सीरीज जो kaksha kendra द्वारा लाई गई है बहुत इंपॉर्टेंट है। इस सीरीज में आपको आर्टिकल की हर एक वीडियो में बहुत आसान भाषा में उसको समझने का मौका मिल रहा है, तो हमारी सीरीज से जुड़े रहिए और अगर आपको पसंद आ रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस सीरीज को पहुंचाने में हमारी मदद करिए। चलिए अब शुरू करते हैं आज आर्टिकल 6 को। सबसे पहले पिछली वीडियोस की तरह हम जानेंगे कि इस आर्टिकल की लैंग्वेज क्या कहती है, क्योंकि पहले लैंग्वेज को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी व्यक्ति, आर्टिकल 6 आपसे कह रहा है, कोई व्यक्ति जिसने ऐसे राज्य क्षेत्र से जो इस समय पाकिस्तान, इस समय का मतलब जब संविधान लागू हुआ, जो इस समय पाकिस्तान के अंतर्गत है, भारत के राज्य क्षेत्र को प्रव्रजन मतलब मूव किया है, माइग्रेंट है वो, माइग्रेट किया है उसने, इस संविधान के प्रारंभ पर भारत का नागरिक समझा जाएगा। जो इस समय पाकिस्तान के अंतर्गत है मतलब वो किसी ऐसे राज्य से आया है जो पाकिस्तान के अंतर्गत है। अभी बात करेंगे इस पे, पूरा मैं आपको समझाऊंगा। यदि वह अथवा उसके माता या पिता में से कोई, अथवा उसके पितामह या पितामही या मातामह या मातामही में से कोई, आप मुझे बताएं कि पितामह और मातामह का क्या मतलब होता है, देखते हैं। यदि व्यक्ति ऐसा है जिसने 19 जुलाई, इस डेट को याद रखना, कई बार ये डायरेक्ट पूछ ली जाती है, यदि उसने 19 जुलाई 1948 से पहले इस प्रकार प्रव्रजन किया है, तब यदि वह अपने प्रव्रजन की तारीख से भारत के राज्य क्षेत्र में मामूली तौर पर निवास कर रहा है। भाषा फिर से वही बात, सर मुझे इतने टफ लैंग्वेज समझ में नहीं आती है, मुझे तो आसान दो, that's why I am here. मैं आपको बहुत आसानी से इस आर्टिकल को समझाऊंगा। शुरू करते हैं। सबसे पहले वो सारे व्यक्ति जो भारत की आ-, आ-, आजादी के बाद संविधान लागू होने के समय पाकिस्तान के क्षेत्र से माइग्रेट करके भारत में आए थे, उन लोगों के लिए ही आर्टिकल था। जी हाँ, उन सारे लोगों को नागरिकता देने के लिए जो पाकिस्तान से माइग्रेट करके भारत आए, पाकिस्तान से अपना घर छोड़ के भारत आए, उनकी व्यवस्था की गई है आर्टिकल 6 में। ठीक है, स्पेशली यहाँ पे पाकिस्तान को मेंशन भी किया गया, आप देख सकते हैं। अब उनको किस तरह से भारत की नागरिकता मिली, अब तो मिल चुकी है ना भाई, 70 साल पुरानी बात हो गई, अ, लैंग्वेज 70 साल पहले की है, नागरिकता उनको मिल चुकी है, लेकिन आपके लिए क्वेश्चन अभी भी है। ठीक है, तो क्या क्या प्रावधान थे उनको नागरिकता देने के, उस पर बात करते हैं। एक तो ये है और इन दोनों में से कोई एक है, अभी देखते हैं क्या है ये। यदि वो खुद यदि मान लो मैं उस टाइम पर मैं खुद या मेरे माता पिता में से कोई एक या मेरे दादा दादी में से कोई एक, पिता माया मात, पिता मही का मतलब दादा या दादी, माता महा या माता मतलब नाना और नानी में से कोई एक, मतलब मैं, मेरे पेरेंट्स या मेरे ग्रैंड पेरेंट्स में से कोई एक अगर भारत शासन अधिनियम 1935 के हिसाब से जो भारत था विभाजन से पहले उसका निवासी था, तो मुझे पाकिस्तान से भारत आने पर नागरिकता मिल गई थी संविधान के अनुच्छेद 6 के अंतर्गत। ये तो थी पहली कंडीशन। अब दूसरी क्या है देखते हैं। वह व्यक्ति ऐसा जिसने 19 जुलाई 1948, इस डेट को ध्यान रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है, 19 जुलाई 1948 से पहले इस प्रकार माइग्रेशन किया है कि वह अपने माइग्रेशन की तारीख से भारत के राज्य क्षेत्र में मामूली तौर से रहा है। 19 जुलाई 1948 से पहले वो भारत आया व्यक्ति और आने के बाद भारत का ऑर्डिनरी रेजिडेंट रहा है, भारत का निवासी सामान्य तौर पर रहा है, मतलब किसी दूसरे देश नहीं चला गया, रह, रहने नहीं चला गया, घूमने जा सकता है, तो वो व्यक्ति भी भारत का नागरिक माना जाएगा। या फिर 19 जुलाई 1948 के बाद अगर वो आया है तो उसने भारत में रजिस्ट्रेशन के माध्यम से क्या किया है, नागरिकता के लिए अप्लाई किया है ऐसे किसी अधिकारी के सामने जिसको इस काम के लिए नियुक्त किया गया है और उस अधिकारी ने उसको मान्यता दे दी है, तो उसको नागरिकता मिल जाएगी। लेकिन अपनी रजिस्ट्रेशन की तारीख से पहले उसको कितने कितने माह रहना है, 6 माह। देखो भाई, या तो वो 1945 वाले भारत में से उसके वो खुद या उसके पेरेंट्स उसके ग्रैंड पेरेंट्स रहे हो, या फिर वो 19 जुलाई 1948 से पहले भारत आ गया, और दूसरा पॉइंट, और 48 के बाद भारत आया है तो कम से कम 6 माह रहा, रहा हो और उसके बाद के लिए अपॉइंट किया गया है, दी हो और वो एप्लीकेशन हो। व्यक्ति इन तरीकों में से किन्हीं दो, एक इन दोनों में से और एक ये, इन दो तरीकों से भारत का नागरिक। ये article 6। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये आर्टिकल समझ में आया होगा। ऐसी वीडियोस के लिए जुड़े रहिए हमारे Kaksha Kendra के साथ। आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फॉलो कर सकते हैं। व्यक्तिगत रूप से अपनी प्रॉब्लम मुझसे शेयर करने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर के के पी एम अभी पर हैंडल पर जाकर फॉलो कर सकते हैं। Thank you very much.